Hello friends, Maths Ambrosia में आपका स्वागत है। Class 10th maths board exam special series का पार्ट नंबर सिक्स है। पार्ट नंबर फाइव में मैंने दीर्घ उत्तरीय प्रश्न बताया था और उसमें हमने क्वेश्चन नंबर थर्टीन तक बता दिया था। अब आप देखिए क्वेश्चन नंबर फोर्टीन। एक दशमलव पाँच मीटर लंबा एक लड़का तीस मीटर ऊंचे एक भवन से कुछ दूरी पर खड़ा है। जब वह ऊंचे भवन की ओर जाता है तब उसकी आंख से भवन के शिखर का उन्नयन कोण थर्टी डिग्री से सिक्सटी डिग्री हो जाता है। बताइए कि वह भवन की ओर कितनी दूरी तक चलकर गया है। ये ऊंचाई दूरी का क्वेश्चन है और एक क्वेश्चन Board Exam में ऊंचाई दूरी का आता है। तो जो भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस है मैं आपको यहाँ पर बता रहा हूँ, इन, इसको आप सॉल्व कीजिए और Board Exam में निश्चित रूप से इस टाइप के क्वेश्चंस आते हैं। तो आइए देखते हैं इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन। यहाँ देखिए तीस मीटर ऊंचा एक भवन है, तो मान लेते हैं कि ये भवन है जिसकी ऊंचाई तीस मीटर है। तीस मीटर ऊंचा एक भवन है और इस भवन से कुछ दूरी पर एक लड़का खड़ा हुआ है। यहाँ पर एक लड़का खड़ा हुआ है, ए पॉइंट पर एक लड़का खड़ा है। ये लड़का, अच्छा, इस लड़के की जो हाइट है एक दशमलव पाँच मीटर लंबा लड़का है, तो यहाँ पर लंबाई लड़के की लेनी पड़ेगी। इसको हम मान लेते हैं कि ये एक दशमलव पाँच मीटर है। यहाँ पर लड़के की आँख है, तो ये इस आँख से जब भवन के शिखर को देखता है, इस आँख से जब ये भवन के शिखर को देखता है तो इसका उन्नयन कोण, इसका उन्नयन कोण आता है थर्टी डिग्री। ये उन्नयन कोण होता है तीस अंश आता है। जब यहाँ से ये कुछ दूरी आगे भवन की तरफ चलता है तो मान लीजिए यहाँ पहुँच जाता है। यहाँ से जब देखता है भवन के शिखर को, भवन के शिखर को देखता है तो इसका उन्नयन कोण बढ़ जाता है और बढ़कर सिक्सटी डिग्री हो जाता है। बताइए कि वह भवन की ओर कितनी दूरी तक चलकर आया है। यहाँ से यहाँ तक आया है, ए पॉइंट से बी पॉइंट तक आया है, तो हमको ये बताना है कि ए बी दूरी कितनी है, इसी को फाइंड आउट करना है। तो लड़के की लंबाई एक दशमलव पाँच मीटर है, तो वही लड़का यहाँ पर भी ये भी एक दशमलव पाँच मीटर हो जाएगा और ये भी एक दशमलव पाँच मीटर हो जाएगा, ये भी एक दशमलव पाँच मीटर है। अब इस पूरे तीस में से एक दशमलव पाँच मीटर घटा देंगे तो हमको ये डिस्टेंस मिल जाएगी। तो तीस में से एक दशमलव पाँच मीटर घटाएंगे तो ये आएगा twenty eight point five metre.
तो ये दूरी हमको मिल गई। तो इस तरह का जो क्वेश्चन होता है हम एक एक ट्रायंगल में लेकर काम करेंगे। तो A B C D E F G इसका नाम दे दिया। अब आप 60 डिग्री वाले ट्रायंगल में देखिए, उसके बाद 30 डिग्री वाले ट्रायंगल में देखते हैं। ऊंचाई दूरी का अगर क्वेश्चन है तो हम समकोण त्रिभुज में त्रिकोणमितीय अनुपात का प्रयोग करके क्वेश्चंस को सॉल्व करते हैं। तो देखिए त्रिभुज डी ई एफ में, त्रिभुज D E F, D E F में, त्रिभुज डी ई एफ में ये हमको एफ ई फाइंड आउट करना है, क्योंकि एफ ई मिलेगा तो हमको बी सी मिल जाएगा, क्योंकि ये दोनों इक्वल है। तो एफ ई फाइंड आउट करना है, तो जिसको निकालना होता है हम उसको ऊपर रखते हैं एफ ई, एफ ई अपान, ये हमको मालूम है डी ई, तो हम इसको नीचे करेंगे। इस तरह से लगाएंगे तो जल्दी सॉल्व होगा। हमको एफ ई निकालना है तो एफ ई ऊपर रखते हैं, जिसको निकालना होता है उसको ऊपर रखते हैं और दूसरी भुजा को हम नीचे कर देते हैं। तो F E upon D E, तो हम ये देख रहे हैं कि एफ ई आधार है, ये लंब है, तो आधार बटे लंब ये काट सिक्सटी डिग्री हो जाएगा, काट सिक्सटी डिग्री हो जाएगा, क्योंकि लंब बटे आधार टेन होता है, आधार बटे लंब काट होता है सिक्सटी डिग्री। तो यहाँ पर F E upon D E हमको मालूम है ट्वेंटी एट पॉइंट फाइव है। अब काट सिक्सटी डिग्री, काट sixty degree one upon root three हो जाएगा। तो यहाँ से यदि simple as F E, F E is equal to हो जाएगा, ये ट्वेंटी एट पॉइंट फाइव यहाँ आएगा तो twenty eight point five upon root three, ये क्वेश्चन नंबर वन हो गया। एफ ई हमको मिल गया। अब इस त्रिभुज में देखिए डी ई जी में, अब त्रिभुज डी ई जी में, इस त्रिभुज में देखिए डी ई जी में, यहाँ पर देखिए ये पूरा आधार है, ये हमको निकालना है तो हम इसको ऊपर रखेंगे G E G E G E upon D E, G E upon D E. तो इस थर्टी डिग्री के लिए ये आधार बटे लंब है, तो ये भी हो जाए काट थर्टी डिग्री, काट थर्टी डिग्री। तो यहाँ पर G E upon D E, D मालूम है twenty eight point five, twenty eight point five cot thirty degree, ये हो जाएगा रूट थ्री।
क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो मिलेगा G E, G E is equal to twenty eight point five under root three. ये क्वेश्चन नंबर दो हो गया। अब हमको ए बी फाइंड आउट करना है, तो यहाँ पर ए बी, इसलिए ए बी बराबर, तो ये ए बी जो डिस्टेंस है ए बी, ये ए सी माइनस बी सी के इक्वल है। ए बी बराबर है A C minus B C, A B बराबर A C minus B C, this is equal to, और ए सी, ए सी जो है ए सी जी ई के बराबर है, ए सी बराबर है जी ई के, ए सी बराबर है जी ई के, G E minus B C, B C बराबर एफ ई के, बी सी बराबर है एफ ई के। तो जी ई, जी ई यहाँ आया है twenty eight point five under root three minus F E, F E आया है twenty eight point five, twenty eight point five upon under root three. तो यहाँ से twenty eight point five common कर लीजिए, तो यहाँ अंडर रूट थ्री बच जाएगा, minus one upon under root three. तो ट्वेंटी एट पॉइंट फाइव यहाँ पर आ जाएगा, यहाँ से three multiply three minus one two by three आएगा, two by under root three. तो इसको मल्टीप्लाई कर दीजिए, अट्ठाईस दूना छप्पन एक सत्तावन, ये हो जाएगा fifty seven by under root three. अगर हम अंडर रूट थ्री से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दें तो ये हो जाएगा fifty seven under root three by three, उन्नीस से कट जाएगा तो ये बराबर हो जाएगा nineteen under root three metre, और यही हमारा आंसर हो जाएगा nineteen root three metre. Question number fifteen देखिए, समुद्र तल से पचहत्तर मीटर ऊंची लाइट हाउस के शिखर से देखने पर दो समुद्री जहाज़ों के अवनमन कोण थर्टी डिग्री व फोर्टी फाइव डिग्री हैं। यदि लाइट हाउस के एक ही ओर एक जहाज़ दूसरे जहाज़ के ठीक पीछे हो तो दोनों जहाज़ों के बीच की दूरी ज्ञात कीजिए। तो इसका सॉल्यूशन देखिए, समुद्र तल से 75 मीटर ऊंची, 75 मीटर ऊंची ये एक लाइट हाउस है, 75 मीटर। ये समुद्र तल है, समुद्र तल यहाँ पर है, 75 मीटर ऊंची एक लाइट हाउस है। और ये समुद्र तल है तो इसमें कहीं पर दो जहाज़ हैं, एक जहाज़ मान लेते हैं ये है, एक जहाज़ यहाँ पर ये है। तो लाइट हाउस के शिखर से देखने पर, यहाँ से जब देखा गया तो इस जहाज़ को जब वहाँ से देखा गया, इस जहाज़ को, तो अवनमन कोण, ऊपर से नीचे जो कोण बनता है उसको अवनमन कोण कहते हैं। तो ये जो है ये थर्टी डिग्री है, तो ये अगर थर्टी डिग्री है तो ये भी थर्टी डिग्री हो जाएगा, एकांतर कोण होने की वजह से ये भी थर्टी डिग्री हो जाएगा। और यहीं से जब इस जहाज़ को देखा गया तो अवनमन कोण 45 डिग्री आया, तो ये 45 डिग्री है, तो ये 45 डिग्री हो जाएगा। तो हमको दोनों जहाज़ों के बीच की दूरी निकालनी है, यानी अगर हम इसको ए मान लें, इसको बी मान लें, तो हमको ये दूरी ए बी निकालनी है, ये ए बी दूरी हमको फाइंड आउट करना है। तो इसमें भी दो त्रिभुज बनना है, एक 45 डिग्री का ये ट्रायंगल है, दूसरा 30 डिग्री का ये ट्रायंगल है। इन दोनों ट्रायंगल में हम इसको सॉल्व करेंगे। तो देखिए ए बी सी, इसको मान लेते हैं डी। तो इस त्रिभुज में देखिए बी सी डी में, त्रिभुज बी सी डी में, इस त्रिभुज में हमको बी सी फाइंड आउट करना है, तो बी सी को ऊपर रखते हैं और ये डी सी 75 मीटर दिया है तो डी सी को नीचे रखते हैं। तो इस त्रिभुज में आधार बटे लंब हो गया, तो लंब बटे आधार टेन होता है, आधार बटे लंब काट हो जाएगा, काट 45 डिग्री। तो B C upon D C, यहाँ पर डी सी का वैल्यू 75 डिग्री गिवन है, काट 45 वन होता है, तो यहाँ से बी सी आ गया 75 मीटर, बी सी आ गया 75 मीटर। चलो इसको इक्वेशन नंबर वन मान लेते हैं। अब इस त्रिभुज में देखिए डी सी ए में, अब त्रिभुज डी सी ए में, डी सी ए में यहाँ देखिए ए सी हमको फाइंड आउट करना है, तो ए सी को ऊपर रखेंगे अपान डी सी गिवन है तो डी सी को नीचे रखेंगे। तो यहाँ पर भी आधार बटे लंब काट थर्टी डिग्री हो जाएगा, काट थर्टी डिग्री। तो ए सी हमको फाइंड आउट करना है और डी सी गिवन है सेवेंटी फाइव। अब काट थर्टी डिग्री का वैल्यू होता है अंडर रूट थ्री, तो क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो this implies A C is equal to हो जाएगा seventy five under root three. इसको समीकरण दो मान लेते हैं और हमको फाइंड आउट करना है ए बी, इसलिए ए बी बराबर तो ए बी हो जाएगा A C minus B C, A C minus B C. तो ए सी यहाँ पर आया है सेवेंटी फाइव रूट थ्री और बी सी, बी सी का वैल्यू निकला है सेवेंटी फाइव। तो यहाँ से सेवेंटी फाइव कॉमन कर लेंगे तो under root three minus one metre, और ये हमारा आंसर हो जाएगा। अब क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन देखिए, जब सूर्य का उन्नयन कोण फाई से थीटा हो जाता है तो क्षैतिज तल में खड़े एक स्तंभ की छाया ए मीटर अधिक हो जाती है, स्तंभ की लंबाई ज्ञात कीजिए। तो इसका सॉल्यूशन देखिए, यहाँ पर क्षैतिज तल में एक स्तंभ खड़ा है, एक स्तंभ खड़ा है और यहाँ पर सन है, तो इस स्तंभ की छाया, इस स्तंभ की ये छाया है, जब सूर्य का उन्नयन कोण फाई से थीटा हो जाता है तो इस समय सूर्य का उन्नयन कोण ये फाई है, इस समय सूर्य का उन्नयन कोण फाई है, तो इस स्तंभ की छाया ये ए बी है। और सूर्य का उन्नयन कोण जब फाई से थीटा हो जाता है, फाई से थीटा हो जाता है, यानी यहाँ पर उन्नयन कोण जब फाई से थीटा हो जाता है, ये थीटा है, तो क्षैतिज तल में खड़े एक स्तंभ की छाया ए मीटर अधिक हो जाती है। पहले छाया ये थी, पहले छाया ए बी थी, तो अब ए मीटर अधिक हो गई, यानी इसका मतलब ये हुआ कि ये जो बी सी है, बी सी इसकी लंबाई ए मीटर है। तो स्तंभ की ऊंचाई निकालनी है हमको, इसको मान लेते हैं एच। इस स्तंभ की ऊंचाई निकालनी है ए बी सी डी, इस ऊंचाई को हमको फाइंड आउट करना है। तो हम फिर इस त्रिभुज में देखेंगे, क्योंकि हमको यहाँ पर फाई और थीटा दिया हुआ है, तो A B upon A D करते हैं। त्रिभुज ए बी डी में, त्रिभुज ए बी डी में, ए बी डी में इस त्रिभुज में देखिए आधार है A B, A B upon D A. हमको ये मालूम है, बी सी ए मालूम है, तो हम ए बी निकालेंगे और ए सी निकालेंगे एच के टर्म में। तो A B upon D A, आधार बटे लंब, ये हो जाएगा काट फाई। तो यहाँ से ए बी निकाल लीजिए, ए बी आ जाएगा D A, D A cot phi, D A का मतलब एच, ए बी बराबर हो जाएगा H cot phi, equation number one. अब इस तरह देखिए ए सी डी में, अब त्रिभुज ए सी डी में, ए सी डी में ए सी निकालना है अपान डी ए, ए सी आधार बटे लंब कॉट थीटा, और डी ए एच के इक्वल है तो ये एच हो जाएगा कॉट थीटा, तो ए सी आएगा H cot theta, question number दो। इसलिए बी सी बराबर, इसलिए बी सी, बी सी बराबर है A C minus A B, B C बराबर है A C minus A B, B C बराबर A C minus A B. तो बी सी ए गिवन है, ए सी का वैल्यू निकाल चुके हैं H cot theta minus A B निकाल चुके हैं एट का H cot phi, H cot phi. A बराबर हो जाए, यहाँ से एच कॉमन कर लीजिए तो cot theta minus cot phi, इसलिए एच is equal to हो जाएगा ए अपान cot theta minus cot phi, और यही हमारा आंसर हो जाएगा। तो यह एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है, Board Exam में आ चुका है और आने की संभावना है, इसलिए इसको आप सॉल्व कर लीजिए। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन देखिए, एक खिलौना त्रिज्या तीन दशमलव पाँच सेंटीमीटर वाले एक शंकु के आकार का है जो उसी त्रिज्या वाले एक अर्धगोले पर अध्यारोपित है। इस खिलौने की संपूर्ण ऊंचाई पंद्रह दशमलव पाँच सेंटीमीटर है। इस खिलौने का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। तो इसका सॉल्यूशन देखिए, यहाँ पर एक खिलौना शंकु के आकार का है, तो ये है शंकु और ये अर्धगोले पर अध्यारोपित है। तो यहाँ पर एक अर्धगोला है, इस तरह से एक खिलौना बना हुआ है। इसकी त्रिज्या इसकी त्रिज्या आर है तीन दशमलव पाँच सेंटीमीटर। तो ये संपूर्ण ऊंचाई संपूर्ण ऊंचाई पंद्रह दशमलव पाँच है। तो यहाँ से लेकर के यहाँ तक पंद्रह दशमलव पाँच है और यहाँ से लेकर यहाँ तक तीन दशमलव पाँच है सेंटीमीटर। तो पंद्रह दशमलव पाँच में से तीन दशमलव पाँच घटा देंगे तो बारह सेंटीमीटर ये आ जाएगा ऊंचाई, बारह सेंटीमीटर शंकु की ऊंचाई हो जाएगी। तो यहाँ एच हो जाएगा बारह सेंटीमीटर, are हो जाएगा तीन दशमलव पाँच सेंटीमीटर। तो हम सबसे पहले शंकु की तिर्यक ऊंचाई निकालेंगे। तो एल स्क्वायर बराबर होता है R square plus H square. तो तिर्यक ऊंचाई एल स्क्वायर आर स्क्वायर तीन दशमलव पाँच का स्क्वायर प्लस बारह का स्क्वायर। तो तीन दशमलव पाँच का स्क्वायर यहाँ कर लेंगे, पचास पच्चीस, पाँच तीन पंद्रह, दो सत्रह, तीन पच्चीस पंद्रह, तीन तिरका नौ, एक दस, पाँच सात पाँच बारह, एक एक दो, तो ये आ जाएगा बारह दशमलव दो पाँच प्लस बारह का स्क्वायर एक सौ चौवालीस। तो ये आ जाएगा जोड़ करके एक सौ चौवालीस, दस चौवन दो छप्पन, एक सौ छप्पन दशमलव दो पाँच। तो ये एल स्क्वायर आया है, इसलिए एल बराबर अंडर रूट एक सौ छप्पन दशमलव दो पाँच।
तो हम एक सौ छप्पन दशमलव दो पाँच, एक सौ छप्पन दशमलव दो पाँच का स्क्वायर रूट निकालेंगे भाग विधि से, इसको यहाँ पर करके, तो वन वन जा वन हो जाएगा, एक एक दो हो जाएगा, एक कट गया, फिफ्टी सिक्स उतारेंगे, दो बार पहाड़ा पढ़ेंगे, दो दुन्ना चार, दो दुन्ना चार, यहाँ दो लिखेंगे, दो दो चार, दो हो जाएगा, घटा देंगे दो एक, पॉइंट लगाएंगे, ट्वेंटी फाइव उतारेंगे, पाँच बार टेबल पढ़ेंगे तो पचास पच्चीस के पाँच, पाँच चौ बीस, दो बाईस के दो, पाँच दूनी दस, दो बारह, तो ये कट जा रहा है, तो ये आ जाएगा बारह दशमलव पाँच सेंटीमीटर। तो हमको निकालना है इसका संपूर्ण पृष्ठ, इसलिए खिलौने का संपूर्ण पृष्ठ, इसलिए खिलौने का संपूर्ण पृष्ठ, खिलौने का संपूर्ण पृष्ठ निकालने के लिए इसका शंकु का वक्र पृष्ठ पाई आर एल प्लस गोले का अर्ध, गोले का पृष्ठ, तो हो जाएगा टू पाई आर स्क्वायर, क्योंकि गोले का संपूर्ण पृष्ठ फोर पाई आर स्क्वायर होता है तो अर्ध गोले का पृष्ठ हो जाएगा टू पाई आर स्क्वायर. तो यहाँ से पाई आर कॉमन कर लेते हैं, पाई आर कॉमन हुआ तो एल प्लस टू are बच गया, पाई बाईस बटे सात हुआ, आर का मान तीन दशमलव पाँच है, तीन दशमलव पाँच, एल आया है बारह दशमलव पाँच और प्लस टू आर, आर है तीन दशमलव पाँच, दो से गुणा करेंगे तो सात आएगा, तो ये हो जाएगा सात पचे पैंतीस, जीरो दशमलव पाँच, बाईस पंचे एक सौ दस, यहाँ बट ग्यारह बचेगा और सात दो नौ उन्नीस दशमलव पाँच, तो यह ग्यारह गुणे उन्नीस दशमलव पाँच, तो गुणा कर लीजिए यहाँ पर उन्नीस दशमलव पाँच को ग्यारह से गुणा करेंगे तो एक सौ पंचानबे यहाँ आया, एक सौ पंचानबे यहाँ आया, पाँच नौ पाँच चौदह के चार, नौ दस ग्यारह, एक एक दो, एक अंक के बाद, तो ये आ जाएगा दो सौ चौदह, दो सौ चौदह दशमलव पाँच सेंटीमीटर स्क्वायर, और ये हो रहा हो जाएगा हमारा खिलौने का संपूर्ण पृष्ठ, और यही हो जाएगा आंसर।
क्वेश्चन नंबर एटीन देखिए, बत्तीस सेंटीमीटर ऊंची और आधार त्रिज्या अट्ठारह सेंटीमीटर वाली एक बेलनाकार बाल्टी रेत से भरी हुई है। इस बाल्टी को भूमि पर खाली किया जाता है और इस रेत की शंक्वाकार ढेरी बनाई जाती है। यदि शंक्वाकार ढेरी की ऊंचाई चौबीस सेंटीमीटर है तो इस ढेरी की त्रिज्या और तिर्यक ऊंचाई ज्ञात कीजिए। तो इसका सोल्यूशन देखिए, बत्तीस सेंटीमीटर ऊंची एक एक बेलनाकार बाल्टी है, बेलनाकार बाल्टी है, इसकी ऊंचाई बत्तीस सेंटीमीटर है और त्रिज्या अट्ठारह सेंटीमीटर है, त्रिज्या आर इसकी अट्ठारह सेंटीमीटर है। अब इसमें रेत भरा हुआ है। अब इस रेत को उलट करके शंक्वाकार ढेरी बना शंक्वाकार ढेरी बनाई गई है। जब इसको पलटेंगे तो इस तरह शंक्वाकार ढेरी बन जाएगी रेत की। तो ये शंक्वाकार ढेरी की ऊंचाई चौबीस सेंटीमीटर है। इसकी ऊंचाई अगर हम कैपिटल एच मान लें चौबीस सेंटीमीटर, तो इस ढेरी की त्रिज्या कैपिटल आर निकालना है और तिर्यक ऊंचाई कैपिटल एल मान लेते हैं, ये फाइंड आउट करना है। तो यहाँ पर इसमें रेत भरा है, स, स, बेलनाकार बाल्टी में, बेलनाकार बाल्टी में रेत भरा हुआ है, तो यही रेत यहाँ पलटा गया है, तो इस रेत का आयतन बराबर इस रेत का आयतन होगा। जो रेत इसमें है वही रेत इसमें है। तो बाल्टी में रेत का आयतन, बाल्टी में रेत का आयतन बराबर ढेरी में रेत का आयतन, ढेरी में रेत का आयतन, क्योंकि आयतन नहीं बदलेगा। अब बाल्टी बेलनाकार है तो इसका आयतन पाई आर स्क्वायर एच हो जाएगा और ढेरी शंकु के आकार का है तो शंकु का आयतन होता एक बटे तीन पाई, एक बटे तीन pi R square H, pi से पाई कैंसिल हो जाएगा। अब इस माल आर का मान अट्ठारह दिया हुआ तो ये हो जाएगा अट्ठारह स्क्वायर एच, यहाँ बत्तीस है is equal to one upon three R square, R हमको फाइंड आउट करना है और एच, एच है चौबीस, तीन अट्ठे चौबीस, और ये हो जाएगा आठ चौक बत्तीस। तो आर स्क्वायर बराबर आ गया, आर स्क्वायर बराबर आ गया अट्ठारह स्क्वायर और इंटू में फोर, तो ये आर स्क्वायर और आ गया अट्ठारह square into two square, four को लिख सकते हैं, इसलिए आर बारह इसका वर्गमूल अट्ठारह गुणे दो, अट्ठारह दूना छत्तीस सेंटीमीटर। तो ये आर आ गया छत्तीस सेंटीमीटर, ये हमको निकालना था। एक आंसर हमारा ये हो गया, त्रिज्या आ गई। और अब हमको इस शंकु की तिर्यक ऊंचाई निकालनी है, तो यहाँ से अब L square is equal to R square plus H square. L square R आया छत्तीस का स्क्वायर, एच, एच यहाँ दिया है चौबीस, चौबीस का स्क्वायर। तो यहाँ हम छत्तीस को लिख सकते हैं बारह गुणे तीन का स्क्वायर और चौबीस को लिख सकते हैं बारह गुणे दो का स्क्वायर, क्योंकि बारह दोनों चौबीस, बारह तीन छत्तीस। तो यहाँ से एल स्क्वायर आएगा बारह स्क्वायर गुणे तीन का स्क्वायर नौ प्लस यहाँ बारह स्क्वायर गुणे दो का स्क्वायर चार, तो बारह स्क्वायर कॉमन कर लेंगे तो यहाँ से एल स्क्वायर मिलेगा बारह स्क्वायर, यहाँ पर नौ प्लस चार बच जाएगा, तो जाएगा बारह स्क्वायर नौ चार तेरह। इसलिए एल बराबर निकालेंगे तो बारह का वर्गमूल निकाले बारह और अंडर रूट तेरह इसे रह जाएगा, तो ये एल हो गया ट्वेल्व अंडर थर्टीन सेंटीमीटर। तो एक हमारा आंसर ये हो गया। तो इस तरह से ढेरी की त्रिज्या छत्तीस सेंटीमीटर और तिर्यक ऊंचाई बारह अंडर थर्टीन सेंटीमीटर आ गई। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन देखिए, ये देख विद्यार्थी के प्राप्तांकों का समांतर माध्य पच्चीस है तो एफ का मान ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पर प्राप्तांक दिया है, बारंबारता दिया है जीरो से दस, दस से बीस, बीस से तीस, तीस से चालीस, चालीस से पचास। बारंबारता छः है, एफ है, इसी एफ का मान निकालना है। यहाँ सिक्स है, टेन है, फाइव है। तो इस टेबल को हम वर्टिकल में बना लेते हैं, प्राप्तांक यहाँ लिखते हैं और प्राप्तांक का मध्यमान यहाँ लिखते हैं। इन दोनों को जोड़कर दो से भाग करते हैं, इन दोनों को जोड़कर दो से भाग करते हैं, इन दोनों को जोड़कर दो से भाग करते हैं तो मध्यमान मिलता है। बारंबारता यहाँ दिया हुआ है। सबसे पहले हम इस f और x को मल्टीप्लाई करते हैं, एफ एक्स निकालते हैं। तो फाइव को सिक्स से मल्टीप्लाई किया, छः पंचे तीस आ गया। पंद्रह को एफ से किया, पंद्रह एफ आया, पच्चीस छक्का एक सौ पचास आया, तीन सौ पचास को दस से गुणा किया, तीन सौ पैंतीस को दस से गुणा किया, तीन सौ पचास आया, पैंतालीस को पाँच से किया, दो सौ पच्चीस आया। इसको सबको जोड़ लिया तो ये इसमें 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 जुड़ जाएगा और प्लस एफ बच जाएगा। उसी तरह ये जो अंक है यहाँ जुड़ जाएगा, ये जुड़ जाएगा और प्लस फिफ्टीन एफ बच जाएगा। तो ये बारंबारताओं का योग जो आता है ये होता है सिग्मा एफ, और यहाँ पर एफ एक्स का जो जोड़ आता है ये होता है सिग्मा एफ एक्स। तो समांतर माध्य एक्स बार बराबर होता है sigma F X upon sigma F. X bar दिया हुआ है पच्चीस, यहाँ पच्चीस लिख दिया। सिग्मा एफ एक्स का वैल्यू सात सौ पचपन प्लस पंद्रह एफ आया, यहाँ लिख दिया। सिग्मा एफ का वैल्यू आया सत्ताईस प्लस एफ, तो सत्ताईस प्लस एफ यहाँ लिख दिया। अब यहाँ पर क्रॉस मल्टीप्लाई किया गया तो पच्चीस का इससे मल्टीप्लाई हो जाएगा और वन का इससे मल्टीप्लाई हो जाएगा। पच्चीस को सत्ताईस से मल्टीप्लाई किया छः सौ पचहत्तर आया, प्लस पच्चीस को एफ से मल्टीप्लाई किया पच्चीस एफ आया, सात सौ पचपन प्लस पंद्रह एफ। पच्चीस एफ यहाँ पर है, पंद्रह एफ लेफ्ट में लाएंगे घट जाएगा, दस एफ बचेगा, सात सौ पचपन में से छः सौ पचहत्तर इधर घटाएंगे अस्सी बचेगा, तो एफ बराबर अस्सी बटे दस, दस आठ अस्सी, एफ बराबर आठ आ गया और यही हमारा आंसर हो गया। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी देखिए, निम्नलिखित बारंबारता बंटन एक समाज में प्रतिदिन तीस घरों में दूध का व्यय दर्शाता है। प्रतिदिन दूध पर व्यय जीरो से तीस रुपये, तीस से साठ रुपये, साठ से नब्बे रुपये, नब्बे से एक सौ बीस रुपये, एक सौ बीस से एक सौ पचास रुपये है। घरों की संख्या पाँच है, छः है, नौ है, छः है, चार है। उपयुक्त आंकड़ों से बहुलक ज्ञात कीजिए। तो ये सांख्यिकी का क्वेश्चन है। देखिए इसका सोल्यूशन, बहुलक फाइंड आउट करना है। तो बहुलक का सूत्र होता है, बहुलक, बहुलक को मोड कहते हैं, मोड ये बराबर होता है L plus F minus F one upon two F minus F one minus F two into H, जहाँ ये एल बहुलक वर्ग की निम्न सीमा है।
एल है बहुलक वर्ग की निम्न सीमा, एफ है बहुलक वर्ग की बारंबारता, एफ वन बहुलक वर्ग के पहले वर्ग की बारंबारता और एफ टू है बहुलक वर्ग के बाद वाले वर्ग की बारंबारता। तो यहाँ हम देख रहे हैं कि इस आंकड़े में सबसे अधिक जो बारंबारता है वो नौ है। तो अधिक बारंबारता नौ है तो इसके सामने का जो वर्ग अंतराल है इसी को हम बहुलक वर्ग कहते हैं। तो बहुलक वर्ग की बारंबारता एफ जिसको कहते हैं वो नौ हो गई और उसके पहले वाले वर्ग की बारंबारता जिसको हम एफ वन कहते हैं वो सिक्स हो गया और इसके बाद वाले वर्ग की बारंबारता जिसको हम एफ टू कहते हैं ये भी सिक्स हो गया। और यहाँ बहुलक वर्ग बहुलक बहुलक वर्ग आपका हो जाएगा, बहुलक वर्ग आपका है सिक्सटी से नाइन्टी। तो यहाँ पर जो एल होता है बहुलक वर्ग की निम्न सीमा होती है सिक्सटी हो गया। इन वैल्यूज़ को यहाँ पुट कर दिए तो मोड मिल जाएगा। एल के प्लेस पर सिक्सटी हो जाएगा प्लस एफ बहुलक वर्ग की बारंबारता नौ है माइनस एफ वन ये सिक्स है, पॉइंट टू एफ नाइन है माइनस एफ वन सिक्स है माइनस एफ टू भी सिक्स है इंटू एच। एच जो होता है क्लास की साइज होती है जीरो से तीस, तीस से साठ, तो इसके बीच का जो गैप होता है एच होता है तो ये तीस है। तो ये सिक्सटी प्लस घटा दीजिए, यहाँ थ्री आएगा, नौ दूनी अट्ठारह, छः छः बारह, तो बारह छः अठारह, यहाँ छः बच गया इंटू थर्टी, छः पंचे तीस, साठ प्लस पाँच तिया पंद्रह, पचहत्तर, तो इसका बहुलक आ गया पचहत्तर और यही हो गया आंसर। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन देखिए, यदि नीचे दिए हुए बंटन का माध्यक, माध्यक यानी माध्यिका 28.5 है तो x और y के मान ज्ञात कीजिए। तो यहाँ वर्ग अंतराल दिया है जीरो से दस, दस से बीस, बीस से तीस, तीस से चालीस, चालीस से पचास, पचास से साठ, और बारंबारता दिया है पाँच एक्स बीस पंद्रह वाई पाँच, सबका योग दिया है साठ। तो इस x और y का मान हमको निकालना है। हाँ, तो अब इस क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन का सोल्यूशन देखिए। वर्ग अंतराल गिवन है, बारंबारता गिवन है। इस टेबल में हम संचयी बारंबारता क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी बनाएंगे सी एफ। तो इसके लिए इस पाँच को ऐसे लिखते हैं, इस पाँच में x जोड़ेंगे तो पाँच प्लस एक्स हो जाएगा, फिर इसमें बीस जोड़ेंगे पच्चीस प्लस एक्स हो जाएगा, फिर इसमें पंद्रह जोड़ेंगे चालीस प्लस एक्स हो जाएगा, फिर इसमें y जोड़ेंगे तो चालीस प्लस एक्स प्लस वाई हो जाएगा, फिर इसमें पाँच जोड़ेंगे तो पैंतालीस प्लस एक्स प्लस वाई हो जाएगा। इस तरह से सी एफ क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी बना लिया। अब यहाँ पर माध्यिका 28.5 है, तो ये 28.5 देखेंगे कि किस वर्गांतर में है, तो वन ट्वेंटी एट पॉइंट फाइव बीस से तीस के बीच में है, तो माध्यिका इस वर्ग अंतराल में है, इसीलिए ये जो वर्ग अंतराल है बीस तीस, ये माध्यिका वर्ग हो जाएगा। तो ये आपका है माध्यिका वर्ग, माध्यिका वर्ग। तो माध्यिका वर्ग की जो लोअर लिमिट होती है स्मॉल एल, वो हो जाती है ट्वेंटी, क्योंकि माध्यिका का सूत्र होता है एम ई, माध्यिका M E is equal to L plus N by two minus C F upon F into H. तो ये जो एल है माध्यिका वर्ग की निम्न सीमा है, लोअर लिमिट है। तो यहाँ पर ये जो ट्वेंटी है, ये जो ट्वेंटी है ये एल है, माध्यिका वर्ग की निम्न सीमा। एन होता है बारंबारताओं का योग जो कि साठ दिया हुआ है। क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी जो माध्यिका वर्ग है उसकी बारंबारता एफ यहाँ ट्वेंटी है, और जो सी एफ होता है वो माध्यिका वर्ग के पहले वाले वर्ग की संचयी बारंबारता। तो यहाँ पर एफ ट्वेंटी है, इस माध्यिका वर्ग की बारंबारता है, और सी एफ जो होता है माध्यिका वर्ग के पहले वाले वर्ग, इस वर्ग की संचयी बारंबारता सी एफ जो है फाइव प्लस एक्स है। और एच होता है क्लास साइज जीरो से टेन, टेन से ट्वेंटी, तो इसके बीच का गैप एच होता है। तो इन वैल्यूज़ को पुट किया, एम ई माध्यक ट्वेंटी एट पॉइंट फाइव गिवन है, एल का वैल्यू यहाँ से ट्वेंटी लिखा और एन यहाँ से सिक्सटी लिख दिया, C F five plus X के इक्वल है, एफ यहाँ से ट्वेंटी के इक्वल है और एच का वैल्यू यहाँ से बीस का गैप टेन है। ट्वेंटी को लेफ्ट में लाएंगे, ट्वेंटी एट पॉइंट फाइव में से ट्वेंटी घट जाएगा तो एट पॉइंट फाइव बचेगा। इसको काट दिया, तीस माइनस पाँच पच्चीस माइनस एक्स हो गया, जीरो जीरो कट गया, अपॉन टू हो गया। क्रॉस मल्टीप्लाई किया तो एट पॉइंट फाइव को टू से मल्टीप्लाई किया सेवनटीन आएगा, पच्चीस माइनस एक्स। तो यहाँ से एक्स बराबर निकाल दिया, एक्स को इधर लाए हैं, सत्रह को उधर ले गए हैं, तो एक्स बराबर आठ आया। अब यहाँ पर बारंबारताओं का योगफल साठ दिया है, तो five plus X plus twenty plus fifteen plus Y plus five sixty के बराबर हो जाएगा। तो फाइव प्लस ट्वेंटी जोड़ा पच्चीस, पाँच तीस दस चालीस, पाँच पैंतालीस प्लस एक्स प्लस वाई साठ आया। एक्स प्लस वाई पैंतालीस को उधर ले जाएंगे, साठ में से घटेगा पंद्रह आएगा। एक्स का वैल्यू हम निकाल चुके हैं, यहाँ पर पुट करेंगे आठ प्लस वाई बराबर पंद्रह, तो वाई का वैल्यू आठ को घटाएंगे सात आ जाएगा। तो इस तरह से एक्स बराबर आठ आया, ये हमारा आंसर हो गया, और वाई बराबर सात आया, ये हमारा आंसर हो गया।
अब देखिए क्वेश्चन नंबर 22, बावन पत्तों की अच्छी प्रकार से फेंटी गई एक ताश के गड्ढे में से एक पत्ता निकाला जाता है, निम्नलिखित को प्राप्त करने के प्रायिकता ज्ञात कीजिए। नंबर वन है लाल रंग का बादशाह, नंबर टू है एक तस्वीर वाला पत्ता, नंबर थ्री है लाल रंग का तस्वीर वाला पत्ता, नंबर फोर है पान का गुलाम, नंबर फाइव है हुक्म का पत्ता, नंबर सिक्स है एक ईंट की बेगम। तो ये प्रायिकता का क्वेश्चन है और इसको सॉल्व करने के लिए पहले हम पत्तों से संबंधित कुछ जानकारी ले लेते हैं। तो ये जो गड्डी होती है, गड्डी, इस गड्ढे में बावन पत्ते कुल होते हैं, गड्ढे में बावन पत्ते होते हैं और इसमें चार सूट्स होते हैं, चार तरह के पत्ते होते हैं। नंबर एक जो होता है <clears throat> हुक्म होता है, हुक्म। दो जो होता है ये चिड़ी होता है। नंबर तीन जो होता है वो पान होता है। नंबर चार जो होता है वो ईंट होता है। चार तरह के पत्ते होते हैं। अब इस हुक्म में, ये हुक्म और चिड़ी ये जो है ब्लैक कलर के होते हैं, ब्लैक यानी ये काले पत्ते होते हैं, इनका कलर काला होता है। और पान और ईंट इनका जो कलर होता है वो रेड होता है, इनका कलर जो होता है वो लाल होता है। और हर एक सूट में, जैसे हुक्म में एक नंबर, दो नंबर, एक नंबर में एक नंबर को इक्का कहते हैं, ए लिखा होता है, दो नंबर, तीन नंबर, और इस तरह से दस नंबर होते हैं। एक नंबर पर इक्का होता है, इसमें ए लिखा होता है, दो नंबर, तीन नंबर, चार नंबर, दस नंबर होता है। इसके बाद में ग्यारहवें नंबर पर जैक होता है, गुलाम, इसको जे कहते हैं। बारहवें नंबर पर क्यू लिखा रहता है, इसे क्वीन कहते हैं। और तेरहवें नंबर पर के लिखा रहता है, किंग कहते हैं, बादशाह कहते हैं। तो यहाँ पर ये इक्का होता है, इक्का, और यहाँ पर ये जो जे है जैक होता है, यानी गुलाम, और क्यू क्वीन होता है जिसको हम बेगम कहते हैं, और किंग होता है जिसको हम बादशाह कहते हैं।
हुकुम को इंग्लिश में स्पेड्स कहते हैं, स्पेड्स। चिड़ी को क्लब्स कहते हैं, पान को हार्ट, ईंट को डायमंड कहा जाता है। ताश से संबंधित है। तो इस तरह से इक्का, जय, क्वीन, किंग, एक से तेरह पत्ते इसमें होते हैं। इसी तरह से एक से तेरह पत्ते चिड़ी में भी होते हैं, पान में भी एक से तेरह पत्ते होते हैं और ईंट में भी एक से तेरह पत्ते होते हैं और यही सारे पत्ते होते हैं। बस ये ब्लैक कलर का होता है, ये भी ब्लैक कलर का होता है, ये रेड कलर का होता है और ये रेड कलर का होता है। तो इसमें चेहरा बना होता है, जैक क्वीन और किंग में चेहरा बना होता है, इसलिए इसको फेस कार्ड कहते हैं। तो तीन यहाँ, तीन यहाँ, तीन यहाँ, तीन यहाँ, तीन चौक बारह, तो फेस कार्ड कुल बारह होता है। फेस कार्ड कुल बारह होता है, यानी तस्वीर वाला पत्ता, तस्वीर वाला पत्ता कुल बारह होता है, तीन तीन हर एक सूट में होता है। और इस इक्का को मिला दी तो ये चार पत्ते सामान्य होते हैं, जिसको हम ऑनर्ड कार्ड कहते हैं, ऑनर्ड कार्ड्स। ये होते हैं चार यहाँ, चार यहाँ, चार यहाँ, चार यहाँ, चार चौक सोलह होते हैं। ऑनर्ड कार्ड यानी सोलह, जिसको हम रंगीन पत्ता भी कहते हैं। तो रंगीन पत्ता ये सोलह होते हैं। फेस कार्ड यानी तस्वीर वाला पत्ता बारह होता है और रंगीन पत्ता ये सोलह होता है। और दो से लेकर के दस तक, दो से लेकर के दस तक, यानी दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, नौ पत्ते इसमें, नौ इसमें, नौ इसमें, नौ इसमें, नौ इसमें, यानी नौ चौक छत्तीस पत्ते जो होते हैं, अंक वाला पत्ता छत्तीस होता है। अंकों वाला पत्ता जो होता है वो छत्तीस होता है। रंगीन पत्ता मिला दीजिए तो छत्तीस छः बावन, छत्तीस और सोलह बावन हो जाएगा। तो ये कार्ड से संबंधित चीज़ें हैं, प्रायिकता में इसका प्रयोग होता है। तो अब आप देखिए क्वेश्चन, हमको प्रायिकता निकालनी है लाल रंग का बादशाह। तो प्रायिकता P बराबर हो जाएगा लाल रंग का बादशाह। अब लाल रंग का एक बादशाह यहाँ पर आएगा पान में और एक बादशाह लाल रंग का यहाँ का ईंट में, तो दो हो गया। तो दो हमारा फेवरेबल केस है, यानी अनुकूल परिस्थिति दो है और कुल परिस्थिति यहाँ पर बावन पत्ते हैं तो बावन है, तो दो बटे बावन यानी एक बटे छब्बीस, ये हमारा आंसर हो गया लाल रंग का बादशाह, एक तस्वीर वाला पत्ता, तो तस्वीर वाला पत्ता तीन तीन हर एक सूट में होता है, तो तीन चौक बारह पत्ता तस्वीर वाला होता है, तो यहाँ बारह हो जाएगा। प्रायिकता P बराबर हो जाएगी बारह बटे बावन, तो दो छक बारह, छब्बीस दुन्ना बावन, दो तिया छः, तेरह दुन्ना छब्बीस, तो यह आ जाएगा तीन बटे तेरह। ये आंसर हो गया। लाल रंग का तस्वीर वाला पत्ता, तो इसकी प्रायिकता हो जाएगी लाल रंग का तस्वीर वाला पत्ता, तो लाल रंग का तीन तस्वीर वाला पत्ता यहाँ होगा, तीन यहाँ होगा, छः हो जाएगा, तो ये छः बटे बावन हो जाएगा। दो तिया छः, दो दूना चार, दो छक बारह, तो तीन बटे छब्बीस, ये आंसर हो जाएगा तीन बटे छब्बीस। इसी तरह पान का गुलाम, तो इसकी प्रायिकता हो जाएगी P बराबर पान का गुलाम, तो पान का गुलाम एक ही होगा, तो एक बटे बावन आंसर हो जाएगा। हुकुम का पत्ता, तो हुकुम के कुल तेरह पत्ते हैं, हर एक सूट में तेरह पत्ते होते हैं, तो तेरह बटे बावन, तेरह का नम तेरह, तेरह चौके बावन, तो एक बटे चार, ये आंसर हो जाएगा। एक ईंट की बेगम, तो ईंट में एक ही बेगम होगा, हरी में एक बेगम होता तो एक बटे बावन, ये हमारा आंसर हो गया। तो कार्ड से संबंधित क्वेश्चंस अगर एग्जाम में आता है प्रायिकता फाइंड आउट करने के लिए, तो कार्ड से रिलेटेड जो ये जानकारी इसको माइंड में रखिए, इससे आपका क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 23 देखिए, एक थैले में पांच लाल गेंद और कुछ नीली गेंदें हैं। यदि इस थैले में से नीली गेंद निकालने की प्रायिकता लाल गेंद निकालने की प्रायिकता की दुगुनी है तो थैले में नीली गेंदों की संख्या ज्ञात कीजिए। तो इसका सोल्यूशन देखिए, माना नीली गेंदों की संख्या x है, माना नीली गेंदों की संख्या बराबर x, नीली गेंद की संख्या हमने x मान लिया, इसलिए कुल गेंद तो कुल गेंद हो जाएगा पाँच लाल गेंद है तो फाइव प्लस एक्स हो गया कुल गेंद, यानी कुल संभव परिणाम हो गया फाइव प्लस एक्स। अब थैले में से नीली गेंद निकलने की प्रायिकता, तो अब यहाँ पर हम निकालते हैं, अब नीली गेंद निकालने की प्रायिकता, नीली गेंद थैले में से नीली गेंद निकालने की प्रायिकता, तो नीली, अब नीली गेंद निकालने की प्रायिकता अगर हम इसको P1 मान लें तो नीली गेंद अनुकूल केस हमारे पास x है और कुल केस फाइव प्लस एक्स है। इसी तरह लाल गेंद निकालने की प्रायिकता, लाल गेंद निकालने की प्रायिकता अगर हम इसको P2 बोलें तो लाल गेंद यहाँ पाँच है तो अनुकूल केस पाँच है और कुल केस है फाइव प्लस एक्स। अब प्रश्नानुसार प्रश्नानुसार ये P1 है और ये P2 है, ये है नीली गेंद निकालने की प्रायिकता। तो नीली गेंद निकालने की प्रायिकता लाल गेंद निकालने की प्रायिकता की दुगुनी है, यानी P1 बराबर है टू पी टू। तो P1 का मतलब हुआ x upon five plus x is equal to P two का मतलब हुआ five upon five plus x. Five plus x से फाइव प्लस एक्स कैंसिल हो जाएगा तो एक बराबर पाँच दूनी दस आया। तो इस तरह से नीली गेंदों की संख्या दस हो गई और यही हमारा आंसर हो गया। तो इस तरह से class tenth maths UPBOARD EXAM के लिए बोर्ड एग्ज़ाम स्पेशल सीरीज जो हम बता रहे थे, इसमें मैंने बहुविकल्पीय प्रश्न, अति लघु उत्तरीय प्रश्न, लघु उत्तरीय प्रश्न और दीर्घ उत्तरीय प्रश्न सब कुछ बता दिया है। इन सभी क्वेश्चंस को सॉल्व कीजिए और Board Exam में निश्चित रूप से ये फ़ायदेमंद होंगे।